हेलो दोस्तों मेरा नाम है अखिल और आज की इस वीडियो में हम एक नया चैप्टर षटार्ट करेंगे जिसका नाम है वर्क मूल तथा गहन मूल अब देखो इस चैप्टर को भी हम जीरो से इस्टार्ट करने का मतलब क्या है कि मैं ये मानूंगा कि इससे पहले आपको इस च गहन के बारे में पता होना चीए, अब देखो अगर मैं सिंपल भाहसा में बोलूं, तो किसी संख्या को जब हम दो बार गुणा करते हैं, ठीक है, किसी संख्या को जब हम दो बार गुणा करते हैं, तो वो क्या कहलाता है, वो वर कहलाता है, ठीक, और अगर हम किसी संख्या को पावर में अगर 2 है तो उसको बोलेंगे वर्ग या स्क्वेर बोलेंगे ठिक और किसी संख्या की पावर में अगर 3 है तो उसको क्या बोलेंगे उसको बोलेंगे गन या क्यूब ठिक इसी परकार से देखो वर्ग मूल तथा घन मूल आपस में क्या होते हैं वर्ग के साथ वर संख्याओं को गुणा करके एक लिखते हैं यानि इन दोनों संख्याओं के बतले हम एक ही संख्या लिखते हैं तो उसको बोलते हैं वर्गमूल इसी परकार से गनमूल में क्या होगा कि जब एक ही परकार की तीन संख्याओं आपस में गुड़ा की जाती है और इनके इस्तान पर जब हम एक ही संख्या लिखते हैं तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं गनमूल ठीक है अब देखो इसका साइन क्या होता है इसका साइन होता है किसी भी संख्या की पावर में अगर 1 by 2 है तो उसको बोलेंगे वर्गमूल या square root या इसका ये वाला sign भी होता है टिक इसको भी क्या बोलते हैं इसके अंदर अगर कोई संख्या है तो उसको भी बोलते हैं वर्ग मूल या square root और अगर किसी भी संख्या की power में 1 by 3 है या इस परकार का sign है तो उसको बोलेंगे cube root या घन मूल टिक हैं अब देखो हम ये जानेंगे कि किसी भी संख्या का वर्ग हम किस परकार से निकाल सकते हैं अब देखो इसमें आपको एक चीज बता होनी चाहिए देखो अगर आप 1 से 50 तक की संख्याओं के वर्ग और 1 से लेकर 20 तक की संख्याओं के घन अगर याद कलने तो आपकी calculation बहुत आसान हो जाएगी ठीक है यानि minimum एक से लेकर 50 तक के वर्ग और एक से लेकर 10 तक के तो आपको घन याद होने ही चाहिए अगर आपको ये चीजा याद हैं तो किसी भी संख्या का वर्ग मूल भी आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं गन मूल भी बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं वर्ग भी आसानी से निकाल सकते हैं और गन भी आसानी से निकाल सकते हैं अब देखो किसी भी संख्या का वर्ग हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं देखो अगर एक से लेकर 120 संख्यायों के वर्ग निकालना है तो इनकी ट्रिक्स क्या होती है देखो एक्जामपल के लिए हम छोटे एक्जामपल से शुरू करेंगे मान लीजिए हमें 15 का square निकालना है ठीक है तो इसका work किस परकार से निकालेंगे देखो इसमें 2 number हैं तो क्या कर दो इनको अलग अलग कर दो यानि सबसे पहले हम 1 का square निकालेंगे देखो 1 का square कितना होता है 1 ही होता है ठीक है और 5 का square कितना होता है 5 का square होता है 25 और आपको एक चीज ये ध्यान रखनी है कि वर्ग मूल या वर्ग में हमेशा 2 संख्याओं का pair बनता है ठीक है और घनमूल में कितनी संख्याओं का pair बनता है घनमूल में हमेशा 3 संख्याओं का pair बनता है क्योंकि हम 0 बाद में लिखते हैं तो इससे कोई फराग नी पड़ता है यहां पे 0 लिखो या ना लिखो अब देखो हमें क्या करना है इन तीनों संख्याओं को आपस में गुणा करना है तो कितना हो जाएगा 5 दुनी 10 अब एक संख्या छोड़के हम 10 एड़ करेंगी देखो एक संख्य क्या इसको छोड़ा यहां पे हमने 10 लिखते है इसको एड़ कर दो कितना होगा यह 5 दो और एक और एक तो यानि 225 क्या हो जाएगा पंद्रा का स्क्वेर हो जाएगा इसी परकार से देखो अगर हम दूसरा एक्जामपल देखते हैं मानने जी हमें 29 का स्क्वेर निकालना ह तो किस परकार से निकालेंगे देखो 2 का स्क्वेर होता है 4 9 का स्क्वेर होता है 81 इनको गुणा कर दो तो कितना होगा यह 9 दूनी 28 दूनी 36 और एक संख्या छोड़के तो यहां पे 36 होगा इनको जोड़ दो 1 8 8 6 14 को 4 4 3 7 वरी काड़ यानी 841 इसका स्क्वेर हो जाएगा ठीक है इसी परकार से एक और एक्सामपल लेते हैं मान नीजे 89 का स्क्वेर निकालना है तो किस परकार से निकालेंगे देखो 8 का स्क्वेर होता है 64 9 का स्क्वेर होता है 81 इनको गुणा कर दो कितना होगा 8 9 72 और 2 से तो 2 दूनी 4 और 7 दूनी 14 तो इनको जोड़ दो 1 8 और 4 12 को 2, 4, 4, 8, 9, 6, 7, बहुती जल्दी आप क्या कर सकते हैं, इनका square निकाल सकते हैं, ठीक है, अब देखो हम बड़ी संख्याओं का square किस परकार से निकाल सकते हैं, जैसे हजार तक की संख्याओं का square किस परकार से निकाल सकते हैं, जैसे हमें मान लीजिए, 123 का square निकालना है, तो पहली वाली ट्रिक मैंने बताई उसको एक से लेकर 100 तक संख्यां का अगर हमें square निकालना है, तो पहली वाली trick को यूज कीजिए। But आपको 100 से आगे 1000अथ तक की संख्यां का square निकालना है तो किसाफ्या से निकालना है। देखो example के लिए मान लीजे हमें 123 का square निकालना है तो किस प्रकार से निकालेंगे देखो हमें ये देखना है कि 123 किस संख्याओं के बीच में है देखो किस संख्या के बीच में है 100 और 200 के बीच में है ठीक है इस में से देखो ज्यादा पास में कौन से संक्या है ज्यादा पास में 100 है इसका मतलब क्या करेंगे हम 123 का स्कुराय निकालने के लिए देखो अगर हम इस में से 23 माइनिस कर देते हैं ठीक है तो 100 आ जाएगा अब देखो जो चीज हम माइनिस करेंगे वही चीज क्या क करेंगे, ठिक, अब देखो, इस 무ë से यह माइनीष करिगो, कितना होगा, सौ होगा, ठिक है, इंटू, इस में से यह पिलस कर दो कितना होगा, देखो, 3 और 3, 6, 2 और 2, 4 और 1, यानी 114 हो जाएगा, ठिक, इनको क्या कर दो, आपस में गुणा कर दो, तो कितना होगा 14600 हो जाएगा ठिक अब देखो हमें क्या करना है जो चीज हमने घटाई या जो चीज हमने जोड़ी उसका square करेंगे देखो 23 का square आपको याद होना चाहिए तो इसका square कितना होता है 529 होता है ठीक है अब देखो अगर आपको याद है तो ठीक है नहीं याद है तो क्या गरेंगे जैसे हमने पिछली वारी trick में यूज किया था इन दोनों का निकालो कितना होगा 2, 2, 4, 3, इन दोनी 6, 12 तो जोड़ो 9, 2, 4, 5 यानि 529 होता है अब देखो इसमें 539 जोड़ेंगे कितना होगा यह 9, 2, 6, 5, 11, 1, 4, 5, और 1 हो जाएगा यानि यह वाला क्या हो जाएगा 123 का square हो जाएगा इसी परकार से मान लेजिए दूसरा नम्मर लेते हैं मान लेजिए हमें 265 का square निकालना है तो किस परकार से निकालेंगे देखो यह किस के पास में है देखो 200 और 300 के बीच में है और किस के पास में है देखो 300 के ज्यादा पास है तो हम क्या करेंगे इसको 265 का square किस प्रकार से निकालेंगे देखो अगर हम इसमें 35 add करते हैं तो 300 हो जाएगा यानि 35 को minus करना होगा ठीक है तो इसको क्या लिख सकते हैं एक को 300 गुणा फिर 35 minus कर दो तो 5 में से 5 गया 0 6 में से 3 गया 3 और यहां पर 1225 होता है ठीक है अगर आपको याद है तो ठीक है नहीं है तो ऐसे निकालो 3 ती 9 55 25 5 ती 15 दुनी 30 तो 30 add कर दो तो 5 2 9 और 3 12 ठीक है अब यह क्या कर दो इसमें 1225 add कर दो तो कितना हो जाएगा 5 2 2 1225 add करेंगे तो 5 2 2 0 और 7 यह इसका क्या हो जाएगा square हो जाएगा ठीक अब देखो कोई और नम्म लेलो मान लीजे हमें 729 का square निकालना है ठीक है तो हम क्या कर सकते हैं देखो अगर इसमें 29 माइनिस करते हैं तो 29 प्लस करना होगा तो यहां पर कितना होगा यह 700 हो जाएगा into इसको प्लस कर दो कितना होगा 9 और 9 18 को 8 2 और 4 और 1 5 यह नि 7 5 8 हो जाएगा इसको गुणा कर दो तो 8 सेता 56 कुछ है 7 35 और 5 कितना होगा 40 को 0 7 सेता 59 और 4 53 आगे 2 0 है तो 2 चुरिय लगा दो देखो 29 का square कितना होता है 841 होता है तो यहां पर 841 एड कर देंगे तो कितना होगा 1 4 8 और 6 चाहता कि 4 यहां पर 1 यहां पर 3 और यहां पर 5 तो यह क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा ठीक इसी प्रकार से एक और example देखते हैं मान लीजिए हमें 8 9 7 का square निकालना है तो किस प्रकार से निकालेंगे देखो यह 900 के पास में है तो यहां पर 900 कर दो ठीक है यानि 3 को add करना होगा और 3 को minus करना होगा तो 3 add करती है into 3 minus कर दो कितना होगा यहां पर 7 में से 3 गया 4 8 और 9 इनको गुणा कर दो 9 चकुछ 36 कुछ है 9 9 81 और 3 कितना होगा 84 8 92 और 8 कितना होगा 80 होगा ठीक है 2 0 अब देखो 3 का square कितना होता है 9 होता है तो यहां पर 9 add कर दो 9 0 6 4 0 8 यह क्या हो जाएगा इसका answer हो जाएगा तो इस परकार से हम किसी भी संख्या का square निकाल सकते हैं अब देखो हम किसी भी संख्या का वर्गमूल किस परकार से निकाल सकते हैं देखो वर्गमूल निकालने के लिए आपको कुछ चीज़े याद होनी चीए जैसे 1 से लेकर 10 तक के जितने भी square होते हैं वो आपको याद होनी चीए ठीक है अब देखो इनके unit place में हमें देखना है कौन-कौन से नमर है जैसे 1 के unit place में आता है 1, 2 के unit place में आता है 4, 3 के आता है 9 and so on ठीक है अब देखो इसमें आपको कुछ और चीज़े ध्यान रखनी है कि जिन संख्याओं की cyclicity 4 होती है उनका कभी भी वर्गमूल नहीं बनेगा जैसे example के लिए 2, 3, 7 और 8 किसी भी संख्याओं की अगर unit place में है ठीक है तो उसका वर्गमूल कभी भी नहीं निकलेगा जैसे example के लिए है 4, 4, 2 तो इस संख्याओं का वर्गमूल कभी भी नहीं निकलेगा perfect workmool कभी नहीं निकलेगा 8 है तो उसका भी नहीं निकलेगा और अगर 3 है तब भी नहीं निकलेगा यानि अगर unit place में इन 4 नमर में से कोई भी एक नमर है तो उसका वर्गमूल कभी भी नहीं निकलेगा ये चीज़ आपको धियान रखनी है ठीक है अब देखो हम एक छोटे से example से शुरू करते हैं मान है ठीक है तो हम right hand side से pair बनाना शुरू कर देंगे देखो दो pair ये बना दिये दो संख्याओं के pair और एक ये बचा तो इसको उपर भी बाल लगा दो अब देखो इस संख्या का वर्गमूल क्या होगा जितने pair बनेंगे उतने नमर का वर्गमूल होगा देखो दो pair बन रहे ह जाने दो संख्याओं का वर्गमूल होगा ठीक है अब देखो unit place के लिए क्या करते हैं देखो के एकाई के अंग के लिए क्या करेंगे हम केवल इसका unit place देखेंगे देखो 6 को देखना है 7 को नहीं देखना है केवल 6 को ही हम देखेंगे देखो 6 का मतलब क्या है कि मैंने आपको बोला था कि किसी भी संख्या के unit place में अगर 6 होगा तो उसका जो वर्गमूल होगा वर्गमूल का जो unit place होगा या तो वो 6 होगा या तो 4 होगा क्योंकि इन दोनों को मिला के 10 आना चाहिए ठीक है या तो 6 होगा या 4 होगा या या यहां पर या तो 6 होगा या 4 होगा ठीक अब देखो इसको छोड़ दो अब देखो दूसरे नमर में हमें क्या करना है देखो दूसरे नमर में यहां पर है 5 ठीक है 5 किसके square के बीच में आ रहा है देखो 2 का square होता है 4 ठिक और 3 का sqqr कितना होता है 3 का sqqr होता है 9 यानि 2 के sqqr और 3 के sqqr के बीच में आ रहा है तो जो पहले वाला नम्मर होगा उसको हम लेंगे दिएको पहले वाला नम्मर कौन सा है 4 है यानि 4 किसका sqqr है स्थेको 2 का sqaR है यहां पर टू ओगा यानी जो छोटा वाले नमबर होगा उसको लेंगे तो यहां पर टूओगा अब्रब कुणसा नम्मर होगा रिप क्या करना है कि यहांपर हमने टू ले लिया तो हम 2 के बाद कौन सा नममर आता है देख्व 2 के बाद 3 आता है तो इन दोनों को कितना होता है 3, दूरी 6 सिक्स होगा ठीक है अब लेके हैं अब हमें यह देखना है कि यह जो 5 है यह 6 से बड़ा है यह चोटा है देको 5 चैसे छोटा है इसका मतलब छोटा नम्मर होगा एक बार दुबारा समझते हैं पर वह दो उसको करना है अब देखो जितने pair होंगे तो उस संख्या का वर्गमूल उतनी संख्याओं का होगा दो pair हैं तो दो संख्याओं का pair बनेगा इसमें क्या करना है यहाँ पे हमें केवल यह वाला नमर देखना है ठीक है और अगर unit place में 6 है इसका मतलब उसका वर्गमूल या तो 6 होगा या 4 होगा क्योंकि इनको मिला के कितना होना चाहिए टोटल 10 होना चाहिए या तो 6 होगा या 4 होगा ठीक है तो यहाँ पे लिख दो या तो 6 या 4 इसके लिए हमें क्या करना है इसके लिए देखो यह वाला देखना है तो यहां पर 5 है तो हमें यह देखना है कि देखो अगर हम 3 का square करते हैं तो 9 होता है देखो जादा हो जाएगा तो हमें क्या करना होगा 2 के square यानि इससे पहले जो भी perfect square होगा उसको लेना है देखो 2 का perfect square पर चार होता है अगर तीन का लेते हैं तो जादा हो जाएगा तो हमें क्या करना है दो का लेंगे तो यहां पर दो हो जाएगा अब देखो इन दौनों में से कोई एक चूज करने के लिए क्या करेंगे जो हमने यहां पर दो लिया उसके बाद कौन सा नमर आता है देखो दो क नम्म लेंगे और यह जो संख्या है यह इस से अगर छोटा है तो छोटा वाला नम्म लेंगे ठीक है देखो 6 बड़ा है 5 छोटा है यानि यह छोटा है इसका मतलब हम छोटे वाला नम्म लेंगे इसका मतलब इसका आंसर कितना होगा 24 इसका आंसर हो जाएगा ठीक अब देखो मान लेजे हमें 5, 3, 2, 9 का क्या निकालना है square root निकालना है ठीक है तो हम किस परकार से निकालेंगे देखो 2 संख्याओं का pair हमने बना दिया इसका मतलब जो answer आएगा वो 2 संख्याओं का आएगा ठीक है इसमें क्या करना है इसमें हमें unit place को देखना होता है 9 है, 9 का मतलब क्या होगा दिखो 9 किस का perfect square होता है 3 का perfect square होता है तो answer या तो 3 होगा या कितना होगा, 7 होगा क्योंकि इनको जोड़के 10 आना चीए ठीक है, यानि यहां पर या तो 3 होगा या 7 होगा, अब देखो यहां पर पहले कि इन दौनों में से कौन सा होगा तो 7 के बाद कौन सा नमर आता है 8 आता है तो इनका गुणा करतो आठ से तक इतना होगा 56 अब देखो ये बड़ा है ये चोटा है अगर ये चोटा होगा तो चोटा नमर तो क्या होगा यहाँ पर 3 हो जाएगा यानी 73 हमारा answer हो अब देखो एक और example देखते हैं अब देखो मान लीजे इन दौनों संख्याओं का वर्गमूर निकालना है तो क्या करेंगे सबसे पहले 2 का पेर बनाएंगे ठीक है तो ये हमने 2 का पेर बना दिया तो देखो इसमें कितने बन रहे हैं 3 बन रहे हैं यानि 3 संख्याओं का अमारा answer होगा ठीक है तो इसमें क्या करना है सबसे पहले स्टार्टिंग में इसका unit place देखना है देखो 4 है 4 किसका perfect square होता है 2 का होता है यानि जो यहाँ पे होगा या तो 2 होगा या कितना होगा 8 होगा क्योंकि इनको जोड के total 10 होना चाहिए ठीक है तो यहाँ पे लिख दो 2 या 8 अब देखो इन दौनों संख्याओं के लिए क्या करेंगे हम देखो बचा कौन सा 163 बचा तो 163 देखो अगर हम 13 का square करते हैं तो कितना होगा 169 यानि जादा हो जाएगा तो हमें क्या करना होगा 12 का square कितना होता है 144 यानि क्या लेना होगा हमें 12 लेना होगा तो यहाँ पे कितना लेंगे हम 12 लेंगे ठीक अब देखो इन दौनों में से कौन सा होगा उसके लिए क्या करेंगे हम 12 12 के बाद कौन सा नमर आता है 13 तो 13 से गुणा कर देंगे ठीक है तो 12 36 कुछ है बारेकम 12 और 13 कितना होगा 15 कितना आ रहा है 156 अब देखो 163 बड़ा है 156 छोटा है क्योंकि यह बड़ा है इसका मतलब कौन सा आएगा बड़ा वाला नमर आएगा यानी 128 क्या हो जाएगा हमार जो आनसर होगा उनमर का होगा इसके लिए क्या करेंगे हम योनिट प्रेश में देखो 5 आयेगा यहां पर क्या है क्यांगा या हाँ यहां पर क्योंकि अаватьMac clap आ रहा है या 5 आ रहा है इसका मतलब उस वर्गमूल का unit place भी क्या होगा 0 आ रहा है तो 0 होगा और 5 आ रहा है तो 5 होगा ठीक तो यहां पर हमने 5 लिख दिया अब देखो इसके लिए क्या करेंगे हम देखो इसका निकालेंगे यानि जो संख्या बची देखो 2450 बची इसका मत होता है ठीक है यानि इससे कम है इसका मतलब यहां पर कितना होगा 49 हो जाएगा इसका मतलब यह क्या हो जाएगा हमारा answer हो जाएगा ठीक तो देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बोला था वर्गमूल निकालने के लिए हमें क्या होना चाहिए लगवग एक से लेकर का वर्गमूल निकाल सकते हैं अब देखो यह तो ही वर्गमूल की बात अब देखो हम किसी भी संख्या का घनमूल किस परकार से निकाल सकते हैं देखो किसी भी संख्या का घनमूल निकालने के लिए आपको कुछ बातें याद रखनी होंगी अब देखो जैसे किसी भी यूनिल प्लेस में कितना होगा 2 होगा and so on अब देखो अगर किसी भी संख्या के यूनिल प्लेस में या तो 0 है या 1 है या 4 है या 5 है या 6 है या 9 है अब देखो इन 6 संख्याओं में से अगर कोई भी संख्या है तो इसका मतलब उसका जो घनमूल होगा उसके यूनिल प्लेस म 4 होगा 5 है तो unit place में 5 होगा and all that ठीक है इसी परकार से देखो आप कौन-कौन सी संख्या हैं बची देखो 1 बचा 2 और 1 बचा 3 ठीक है अगर किसी संख्या के unit place में 2 है तो इसका मतलब उसका जो घनमूल होगा वो 8 होगा घनमूल के unit place में 8 होगा ठीक है क्योंकि इनको जोड के जोड के भी कितना आना चीए 10 आना चीए और अगर 3 है तो क्या होना चीए 7 होगा इसको जोड के भी कितना होना चीए 10 होना चीए इसमें ध्यान आपको क्या रखना है कि किसी संख्या के unit place में अगर 2 आ रहा है तो उसके घनमूल का जो unit place होगा वो 8 होगा और अगर किसी संकhiya के unit place में तीन आ रहा हैं इसका मतलब उसके घनमोल के unit place में साथ में अगर किसी संख्या के unit place में। साथ मक्राइब इसका मतलब उसके unit place में तीन आएगा, यह चीजें आपको ध्यान रखने हैं और बाक़ी एक आ आएगा तो एक यह 728 का क्या निकालना है गनमूल निकालना है और गनमूल के लिए मैंने आपको एक चीज़ बोली है कितनी संख्याओं का पेर बनता है देखो वर्मूल के लिए 2 बनेगा तो गनमूल के लिए 3 संख्याओं का पेर बनाएंगे ठीक है तो यहां से पेर बनाना शुरू कर दो दो पेर बन रहे हैं इसका मतलब इसका जो घन मौisestiोगा वो दो संख्यां का होगा ठीक है अब देखो क्या है यूट निच्वेस में आ एट एट आ रहा है इसका मतलब क्या होगा इसके यूटिट में क्या औट तो होगा ठीक है क्यूंकि मैंने बोला था अगर 3 तो 7, 7 होगा, तो 3, और 2 होगा, तो 8, और 8 होगा, तो 2, टूटल मिला कि 10 आना चाहिए, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, यहां पे 2 हो जाएगा, इसके लिए क्या करेंगे, देखो, एक किसके cube के बीच में आ रहा है, देखो, एक यहां पे आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा इसका मतलब इसका जो answer होगा वो कितना होगा 12 हो जाएगा इसी परकार से देखो हम दूसरा example देखते हैं अब देखो मान लीजिए हमें क्या करना है इसका घनमूल निकालना है देखो unit place में कितना है 3 है और मैंने बोला था अगर 3 है तो क्या होगा 7 इसके unit place में हो जाएगा तो यहाँ पर कितना होगा यहाँ पर 7 कर देंगे अब देखो हमें क्या करना है इसको check करना है देखो किसके cube के बीच में आ रहा है अब देखो एक और example लेते है माल नीचे हमें इसका cube root निकालना है तो किस प्रकार से निकालेंगे देखो 2-2 का pair बना दो ठीक है यानि जो answer होगा वो 2 संख्याओं का होगा अब यहाँ पर 9 आ रहा है इसका मतलब जो unit place होगा वो कितना होगा 9 ही होगा क्योंकि 0,1,4,5,6,9 अगर किसी के unit place में आ रहा है तो जो workmol होगा उसके unit place में भी यह सारे number ही आएंगे यानि अगर 0 है तो 0 1 है तो 1 9 है तो 9 ठीक है तो यहाँ पर क्या गड़ते हैं हमने 9 लिख दिया अब देखो इसके लिए क्या करेंगे देखो 704 आ रहा है अब देखो अगर हम 9 का cube करते हैं तो कितना होता है 729 यानि इससे ज़्यादा हो जाएगा इसका मतलब हमें क्या करना होगा 8 का cube ही लेना होगा यानि यहाँ पर कॉन से नमर लेना होगा 8 लेना होगा तो यह किसका cube root है 89 का cube root है इसी परिकार से देखो अगर हम एक दूसरा example लेते हैं अब देखो इसका cube root निकालना है तो क्या करेंगे हम 3-3 का pair बनाएंगे ठीक है यानि जो answer होगा वो 2 संख्याओं का होगा तो यहाँ पर 1 आ रहा है इसका मतलब यहाँ पर B1 होगा अब देखो यह किसके बीच में आ रहा है देखो अगर हम 5 का cube करते हैं तो कितना आता है 125 आता है और 6 का cube करते हैं तो कितना आता है 216 आता है तो यह देखो जादा हो जाएगा यानि क्या होगा 5 हम यहाँ पर लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा 5, 1 हो जाएगा तो इस परकार से हम किसी भी संक्या का गहन मूल निकाल सकते हैं अब देखो किसी भी संक्या का गहन हम किस परकार से निकाल सकते हैं देखो एक छोटा सा एक्जामपल हम लेते हैं इसी फरकार से हमें यहां पर भी क्या करना है, यहां पर देखो उसमें square निकालते थे, यहां पर cube निकालना है तो हम क्या करेंगे, इन दोनों का square करेंगे और दूसरी संख्या के साथ गुणा करेंगे पहली संख्या का square और दूसरी संख्या के साथ गुणा तो कितना होगा ये 2 होगा तो यहाँ पे हम 2 लिखतेंगे इसी परकार से दूसरी संख्या का square करेंगे और पहली संख्या के साथ गुणा कर देंगे तो कितना होगा यह दो दुनी चार हो जाएगा तो यहाँ पर हम चार लिखतेंगे अब देखो क्या करेंगे हम पहली संख्या को छोड़ेंगे और लास वाली चंख्या को छोड़ेंगे और इन दोनों संख्याओं का 2 गुना कर देंगे देखो 2 का 2 गुना होता है 4, 4 का 2 गुना होता है 8, अब देखो इनको जोड़ दो कितना होगा, 8, 8 और 4 12 को 2, 4 और 2 6, 1, 7 और 1, यानि ये क्या हो जाएगा, इसका answer हो जाएगा, ठीक, अब देखो एक और example लेते हैं, माल लीजे हमें 23 का cube निकालना है, तो क्या करेंगे सबसे पहले 2 का क्यूब 8 होता है, 3 का क्यूब 27 होता है, ठीक है, क्या करेंगे पहली संख्या का स्क्वेर और दूसरी संख्या के साथ खुणा, तो 2 का square 4 गुणा 3, 4 ती कितना होगा 12, अब दूसरी संख्या का square और पहली संख्या के साथ गुणा, तो 3 ती ती नो दुनी 18, अब देखो पहली संख्या को छोड़ेंगे, लास वाली संख्या को छोड़ेंगे, इन दोनों का दो गुणा, 12 दुनी 24, 28 दुनी 36, इनको यहां पर हम केवल यह वाला लेंगे, तो यानि 7 लेंगे, और यह जो 2 है, यहां पर चले जाएगा, 18 और 2, 20 और 36 कितना होगा, 56 हो जाएगा, तो 56 का 6, हासिल कितना होगा, 5 यहां पर चले जाएगा, 12, 17 और 24 कितना होगा, 41, 41 का 1 लेंगे, और यहां पर हासिल 4 चले जाएगा यह हो जाएगा ठीक है अब देखो मान लीजिए हमें 47 का इस क्यूब निकालना है तो क्या करेंगे देखो 4 का क्यूब कितना होता है 64 7 का क्यूब कितना होता है 343 होता है ठीक है अब देखो क्या करेंगे पहली संख्या का स्क्वाइर दूसरी के साथ जोड़ दो तो चोंको Census 16 और 3 कितना होगा 19 तो यहाँ पर 196 हो जाएगा पहली संक्या को छोड़ेंगे लास deine संक्या को छोड़ uniquely इतना इसका दोगना कितना होगा 4, 2, 2, इसका दो गुना, 6, 2, 12, को 2, 9, 2, 18, एक 19, 2, 13, थिक है, इनको जोड़ दो, अब कितना होगा, अब देखो यहाँ पे 3 लिखेंगे, एक ये, अब यहाँ पे देखो क्या गरेंगे, हम 3 लिखेंगे 34 कह रही होगा, तो यहाँ पर 34 किफो लिख देंगे अब क्या कर दो इनको जोड़ दो कितना होगा 6 और 4 10 और 2 12 को 2 9 और 9 8 और 3 21 21 को 2 3 4 5 6 ठीक है यहां पर क्या हो जागा इसका भी 2 आएगा अब देखो 62 यहां पर आ जाएगा यानि कहरी आ जाएगा तो 2 और 2 4 और 4 8 ठीक है दो 3 6 और 3 कितना होगा 9 यहाँ पर कितना होगा 2 और 1 3 अब यहाँ पर कितना आएगा यह वाला 8 आएगा 39 है यहाँ पर लिजाएंके तो कितना होगा यह 9 और 4 13 तीन होगा हो शैवर 3 नौ और 10 , यानि यह क्या हो जाए बाइब बाइब बाइब